आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ how many gram of N2CO3 must be added to 1.5 litre of freshly prepared 0.2m NaHCO3 to make the buffer for H2CO3 हमें Ka1 दे रख है 4.7 x 10-7 and Ka2 दे रख है 4.7 x 10-11 तो ऐसा यह find out करते हैं so PKA जो होगा हमारा होगा equal to 11 minus log 4.7 k तो यह जाएगा PKA equal to 11 minus log 4.7 फिर मार्क कर लेते हैं 1 की तरह तो यह जाएगा pH equal to जो हमारा pH होगा वो क्या होगा pH equal to PKA plus log Na2CO3 upon 0.3 तो यहां से जो वल लिखा हमने वो इसमें पूट कर दिया है PKA में and pH हमारा पास है 10 तो यह जाएगा plus log Na2CO3 by 0.3 तो यहां से हम लोग 4.7 into 0.3 upon Na2CO3 separate कर लेते हैं इस तरफ यह जाएगा बाकी सब equal to 1 तो यहां से जो हमें जो हमारी Na2CO3 की value निकाल ली है वो जाएगी 0.4141 जो जो at last हमें निकालना था W Na2CO3 जो होगा वो आएगा 0.414 जो कि हमारी Na2CO3 की जो value आई है into 106 into 106 करेंगे तो यह जाएगा 14.946 यानि की तो इसको लिख लेते हैं यह एप्रोक्सिमेट 15 ग्राम जो वेट होगा इसका तो यह जाएगा 0.141 जो कि हमने इसका निकालना है जो Na2CO3 का into जो इसका molecular mass होगा 106 तो यह जाएगा 14.946 जो कि अप्रोक्सिमेटली हमनों लेंगे 15 ग्राम के ब्राबर तो थेंक्यू गाईस आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप यह वाथ्साप कीचे अपने डाउट्स आज चारसो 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 पर